जैसे जैसे नजदीक आ रहा है समय, वैसे वैसे बढ़ रही है भारत के दो दिग्गज खिलाड़ियों की धड़कन एक दूसरे से बिल्कुल कम नहीं, दोनों खिलाड़ी किसको देंगे रोहित शर्मा टीम में जगह? टी ट्वेंटी खत्म होते ही वनडे की तैयारी में जुट गई भारतीय टीम। शर्मा जी संभालेंगे टीम की कमान, विराट कोहली करेंगे चौके छक्कों की बारिश। तो इन दो खिलाड़ियों में से किसी एक को बेंच पर बैठकर काटना होगा समय। कौन है रोहित शर्मा का बेहद करीबी, जिसको विराट कोहली मानते हैं अपना भाई? किसको देना चाहिए टीम में मौका? आंकड़े के ऊपर होगा चयन या अनुभव के दम पर मिलेगी टीम में जगह? मैच शुरू होने से पहले टेंशन में रोहित शर्मा। टी ट्वेंटी खत्म होने के बाद भारतीय टीम वनडे की तैयारी में जुट गई है। प्रैक्टिस के लिए मैदान पर सभी क्रिकेटर पसीना बहा रहे हैं। टी ट्वेंटी के कई धुरंधर खिलाड़ियों को वनडे में मौका नहीं मिलने वाला। विराट कोहली सहित रोहित शर्मा कई सीनियर खिलाड़ियों के साथ मैदान पर उतरने की तैयारी में जुट गए। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीतने के बाद टी ट्वेंटी सीरीज पर कब्जा करने वाली भारतीय टीम बेहद फॉर्म में चल रही है। बावजूद इसके वनडे सीरीज को लेकर रोहित शर्मा की टेंशन कम नहीं हो रही। रोहित शर्मा को सबसे ज्यादा टेंशन इस बात की है कि इन दो खिलाड़ियों में से किस खिलाड़ी को टीम में जगह दी जाए। तो चलिए आपको इस रिपोर्ट में बताते हैं और आपसे भी जानना चाहते हैं कि इन दो दिग्गज खिलाड़ियों में से किसको टीम में जगह देनी चाहिए। बता दें कि रोहित शर्मा टीम इंडिया में लौट आए और अब एक बार फिर टीम की बागडोर उनके हाथ में है। उनतीस जून को team India T twenty world cup जीती थी, जिसके बाद रोहित ने इस फॉर्मेट से संन्यास का ऐलान कर दिया, लेकिन वनडे फॉर्मेट में वो खेलते रहेंगे और कप्तानी की जिम्मेदारी भी उनके कंधों पर है। वर्ल्ड कप जीतने के बाद अपनी पहली सीरीज खेलने उतर रहे कप्तान रोहित शर्मा के सामने सीधे एक बड़ा फैसला लेने की चुनौती है। श्रीलंका के खिलाफ शुक्रवार से शुरू हो रही वनडे सीरीज के पहले मैच में प्लेइंग इलेवन में किसे विकेट कीपर की जिम्मेदारी सौंपेंगे। टीम इंडिया और श्रीलंका के बीच 2 अगस्त से तीन मैचों की वनडे सीरीज की शुरुआत हो रही है। इस सीरीज के लिए टीम इंडिया में रोहित के अलावा विराट कोहली की भी वापसी हुई, जबकि टी ट्वेंटी टीम से बाहर चल रहे केएल राहुल और श्रेयस अय्यर जैसे बल्लेबाज भी लौट आए। साथ में पहले से ही ओपनर के तौर पर शुभमन गिल टीम का हिस्सा है। ये पांच वही खिलाड़ी हैं जो वर्ल्ड कप 2023 में भारतीय बैटिंग लाइनअप का हिस्सा थे और दमदार खेल दिखाया था, लेकिन अब टीम में ऋषभ पंत की वापसी हुई है और इसलिए विकेट कीपर के रोल में किसको मौका मिलेगा ये देखना सबसे अहम है। टीम इंडिया और श्रीलंका के बीच दो अगस्त से तीन मैचों की वनडे सीरीज की शुरुआत हो रही है। इस सीरीज के लिए टीम इंडिया में रोहित के अलावा विराट कोहली की भी वापसी हुई, जबकि टी ट्वेंटी टीम से बाहर चल रहे केएल राहुल और श्रेयस अय्यर जैसे बल्लेबाज लौट आए। साथ ही पहले से ओपनर के तौर पर शुभमन गिल टीम का हिस्सा है। ये पांच वही खिलाड़ी हैं जो वर्ल्ड कप 2023 में भारतीय बैटिंग लाइनअप का हिस्सा थे और दमदार खेल दिखाया था, लेकिन अब टीम में ऋषभ पंत की वापसी हुई और इसलिए विकेट कीपर के रोल में किसको मौका मिलता है ये देखना सबसे अहम है। इसके बावजूद पहले वनडे में पंत को मौका मिलने की संभावना कम है और यह भूमिका केएल राहुल के पास ही जाना तय दिख रहा है। इसकी वजह टीम इंडिया मैनेजमेंट का निरंतरता को बढ़ावा देना है। राहुल ने वनडे वर्ल्ड कप में विकेटकीपर रहते हुए बेहतरीन प्रदर्शन किया था और इस दौरान वो मिडिल ऑर्डर में ही बैटिंग कर रहे थे। फाइनल को छोड़ दे तो उन्होंने अलग अलग परिस्थितियों में आकर बेहतरीन बैटिंग की और साथ ही विकेट कीपिंग में भी कमाल किया। राहुल ने वर्ल्ड कप की दस पारियों में पिछहत्तर की औसत से चार सौ बावन रन बनाए थे, साथ ही सत्रह शिकार भी किए थे। ऐसे में टीम इंडिया वर्ल्ड कप वाले ही बैटिंग ऑर्डर के साथ उतरती दिखेगी, इसकी संभावना ही ज्यादा है। यानी पंत को अपने मौके के लिए इंतजार करना होगा।